हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। यदि आपका अंग्रेजी आत्मविश्वास का स्तर कम है और आपको वीडियो देखकर और ऑडियो सुनकर शब्दावली में सुधार करने की आवश्यकता है तो आप सही जगह पर हैं। चलो शुरू करते हैं। Once, there was a boy who became bored when he watched over the village sheep grazing on the hillside. To entertain himself, he sang out, Wolf! Wolf! The wolf is chasing the sheep.
एक बार एक लड़का था जो पहाड़ी पर चरते गाँव की भेड़ों को देखकर ऊब गया था। अपना मनोरंजन करने के लिए उन्होंने गाया, भेड़िया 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 भेड़ का पीछा कर रहा है।
When the villagers heard the cry, they came running up the hill to drive the wolf away. But when they arrived, they saw no wolf. The boy was amused when seeing their angry faces.
जब ग्रामीणों ने चीख सुनी तो वे भेड़िए को भगाने के लिए पहाड़ी पर दौड़ते हुए आए। लेकिन जब वे पहुँचे तो उन्होंने कोई भेड़िया नहीं देखा। उनके गुस्से वाले चेहरों को देखकर लड़का खुश हो गया।
Don't scream wolf, boy, warned the villagers, when there is no wolf. They angrily went back down the hill. Later, the shepherd boy cried out once again, Wolf! Wolf! The wolf is chasing the sheep. To his amusement, he looked on as the villagers came running up the hill to scare the wolf away.
भेड़िया चिल्लाओ मत, लड़का ग्रामीणों को चेतावनी दी, जब कोई भेड़िया नहीं है, वे गुस्से में वापस पहाड़ी पर चले गए। बाद में चरवाहा लड़का एक बार फिर चिल्लाया, भेड़िया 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 भेड़ का पीछा कर रहा है। अपने मनोरंजन के लिए उसने देखा कि ग्रामीण भेड़िए को डराने के लिए पहाड़ी पर दौड़ते हुए आए हैं।
As they saw there was no wolf, they said strictly, Save your frightened cry for when there really is a wolf. Don't cry wolf when there is no wolf. But the boy grinned at their words while they walked grumbling down the hill once more.
जब उन्होंने देखा कि कोई भेड़िया नहीं है तो उन्होंने सख्ती से कहा, अपने डरे हुए रोने को बचाओ जब वास्तव में एक भेड़िया है। जब भेड़िया न हो तो भेड़िया मत रो। लेकिन लड़का उनके शब्दों पर मुस्कुराया जब वे एक बार फिर पहाड़ी से नीचे बड़बड़ाते हुए चल रहे थे।
Later, the boy saw a real wolf sneaking around his flock. Alarmed, he jumped on his feet and cried out as loud as he could, Wolf! Wolf! But the villagers thought he was fooling them again, and so they didn't come to help.
बाद में लड़के ने एक असली भेड़िए को अपने झुंड के चारों ओर चुपके से देखा। घबराए हुए वह अपने पैरों पर कूद गया और जितना जोर से चिल्ला सकता था, चिल्लाया, भेड़िया! भेड़िया! लेकिन ग्रामीणों ने सोचा कि वह उन्हें फिर से बेवकूफ बना रहा है और इसलिए वे मदद के लिए नहीं आए।
At sunset, the villagers went looking for the boy who hadn't returned with their sheep. When they went up the hill, they found him weeping.
सूर्यास्त के समय ग्रामीण उस लड़के की तलाश में गए जो अपनी भेड़ों के साथ नहीं लौटा था। जब वे पहाड़ी पर गए तो उन्होंने उसे रोते हुए पाया।
There really was a wolf here. The flock is gone. I cried out, Wolf, but you didn't come, he wailed. An old man went to comfort the boy. As he put his arm around him, he said, Nobody believes a liar even when he is telling the truth.
यहाँ वास्तव में एक भेड़िया था। झुंड चला गया। मैं चिल्लाया, भेड़िया, लेकिन तुम नहीं आए, वह चिल्लाया। एक बूढ़ा आदमी लड़के को सांत्वना देने गया। जैसे ही उसने उसके चारों ओर अपना हाथ रखा, उसने कहा, झूठे पर कोई विश्वास नहीं करता, भले ही वह सच कह रहा हो।
हिंदी सारांश के साथ अंग्रेजी सीखें। नए वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे YouTube channel english story को Subscribe करें। धन्यवाद।